नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करने वाले हैं doctor Y S Parmar university horticulture and forestry Nauni Solan के बारे में। तो सेकंड लिस्ट जो कि नॉर्मल सीट यूजी प्रोग्राम के लिए, तो आप सभी की लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है, जो कि तो मैं आपको बताना चाहता हूँ जो कि सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जिसके अधूरे या फॉर्म अधूरा या रॉन्ग फॉर्म फिलअप किया है तो आप सभी को बताया गया है। तो यहाँ पे देखिए, the following candidate out of the screen candidate till date second list are required to submit the supporting information of incomplete document along with the reference number, जो कि मेंशन यहाँ पे दिया गया। उसके साथ आपको सेवन सितंबर से पहले पहले अपने डॉक्यूमेंट इस ईमेल आईडी पे भेजने, U G dot documents dot U H F at Gmail dot com पर आपको भेजने हैं, जो कि यहाँ पे रेफरेंस नंबर दिया गया, आपको इसके अकॉर्डिंग आपने भेजने हैं। तो यहाँ पे देखिए, Akanksha Sharma, father name Sanjeev Kumar Sharma, date of birth दी गई है और आपको जो पर्टिकुलर रेफरेंस नंबर दिया गया इसके द्वारा आपने भेजने हैं, जो कि ईमेल करके इनको जो ईमेल आईडी दी गई है जो भेजना है आपने हिमाचली बोनीफाइड सर्टिफिकेट आपने भेजना है। और भी कैंडिडेट है हिमाचली बोनीफाइड, तो 460 यहाँ पे टोटल कैंडिडेट्स है। तो यहाँ पे आप नाम देख सकते हैं, तो यहाँ पे कौन कौन से डॉक्यूमेंट किसके हैं। तो आपको अगर ये पीडीएफ फाइल चाहिए तो ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं आप, अदरवाइज़ हमने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ तो वहाँ से आप इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं, इस पीडीएफ फाइल में चेक कर सकते हैं। और हर एक स्टूडेंट को ईमेल पर्टिकुलरली गया है, चाहे उसका फॉर्म यहाँ पे इनकम्प्लीट हो या ना हो, सिलेक्ट इस लिस्ट में नाम हो या ना हो, बट सभी स्टूडेंट को एक एक ईमेल भी चला गया है। तो आप ईमेल आईडी पे भी अपनी चेक कर सकते हैं, जो अपनी ईमेल आईडी दी हुई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो यहाँ पे काफ़ी सारी लिस्ट में यहाँ पे नाम है, तो मैं आपको पर्टिकुलर सारे तो पढ़ के दिखा नहीं सकता हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली टोटल एंड के एंड पे ले जाता हूँ। तो यहाँ पे इन्होंने कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको देने, देखिए यहाँ पे 460 टोटल कैंडिडेट है। तो यहाँ पे नाम देख सकते हैं आप, फ्रेश ओबीसी सर्टिफिकेट चाहिए को किसी का क्या चाहिए। तो यहाँ पे मैं बता दूँ तो एरर कहाँ कहाँ पाया गया। तो देखिए जो कि कॉलम 14 है, तो वहाँ पे जो कि आपका रेफरेंस ठीक क्लियर नहीं है। तो स्टूडेंट ने ऐसा फॉर्म भरा है कि one two three B S C horticulture किया दिया और फॉरेस्ट्री के लिए फिर वापस फिर वन टू थ्री दिया। तो आपको अगर हॉर्टिकल्चर के बाद फॉरेस्ट्री चूज करना है तो आपको वहाँ पे फोर या टू या three five six seven digit choose करने, one two three one two three आपको नहीं करना है, ना कॉलेज के लिए ना ही या हॉर्टिकल्चर और फॉरेस्ट्री के फॉरेस्ट्री के लिए आपको वन से सेवन डिजिट तक ही चूज करना है, जो कि ये बता रहे हैं। अगर आपने सोलन फॉरेस्ट्री एक किया है तो जो कि हॉर्टिकल्चर अगर आप सोलन का लेना चाहते हैं तो वहाँ पे टू कीजिए, फिर थ्री कीजिए, फिर फोर कीजिए, फिर फाइव कीजिए, सिक्स कीजिए, फिर आपकी चॉइस है। अगर आपका पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट में करना चाहते हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ने अगर सोचा मुझे हॉर्टिकल्चर करना है तो आप हॉर्टिकल्चर ही चूज कीजिए वन टू थ्री, उसके बाद फोर फाइव सिक्स सेवन, उसके बाद आप फॉरेस्ट्री चूज कीजिएगा। अगर आप किसी सब्जेक्ट में करना चाहते हैं ट्रेनिंग पर्टिकुलर, अगर आपको लगता है कि मैंने कॉलेज को चूज करके करना है, जैसे हॉर्टिकल्चर फॉरेस्ट्री दोनों में से मुझे चलेगा, तो फिर आप वही है सभी लोगों की जो कि प्रेफरेंस सोलन कॉलेज रहता है, फिर उसके बाद शायद हमीरपुर या थुनाग रहेगा, तो उस हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। बट यहाँ पे आपने रिपीट नहीं करना। फिर अगर बात करें रूरल एरिया सर्टिफिकेट, तो यहाँ पे सिर्फ गवर्नमेंट स्कूल वालों के लिए इन्होंने कहा कि वही हम रूल रूरल मानेंगे।
जो कि स्कूल पंचायत में आता है, जो कि यहाँ पे बोला नगर परिषद या नगर से बाहर आता है, जो कि यहाँ पे टाउन प्लानिंग वगैरह एरिया से बाहर जाता है, तो वहाँ पे आपकी टेंथ प्लस टू और जो कि एट्थ है, इन तीनों में से कोई दो चीज़ें आपने रूरल एरिया से की होनी चाहिए, जो कि स्कूल है पंचायत में जो कि आता है, तो दो में से चलेगा। अगर आप एट्थ या टेंथ का दीजिएगा, जो कि आपके प्रिंसिपल से सर्टिफिकेट आपको लेना पड़ेगा, प्रिंसिपल या हेडमास्टर जो कि आपके स्कूल में होते हैं एट्थ या टेंथ का, या तो फिर या टेंथ और प्लस टू का दे सकते हैं। अगर आपने अलग अलग स्कूल से किए तो आपको दोनों अलग अलग स्कूलों से देना पड़ेगा, सबमिट करना पड़ेगा। अगर हम सिंगल चाइल्ड की बात करें तो यहाँ पे आपको देनी है परिवार रजिस्टर नकल, कोई भी प्रधान से लिखवा के नहीं देना है, खा खास करके तो आपके पेरेंट्स को पता होगा परिवार रजिस्टर नकल क्या होती है, तो आपको परिवार रजिस्टर की कॉपी देनी है। अगर बात करें फिर यहाँ पे नेक्स्ट है self Attested photo, अगर किसी ने नहीं दिया, जो कि फ़ोटो उन्होंने अटैच किया तो उस पर सिग्नेचर नहीं किया, तो आपको फ़ोटो पे आधे सिग्नेचर करने हैं अंदर और आधे बाहर। तो आपको ये सारे डॉक्यूमेंट भेजने हैं सात सितंबर से पहले पहले। तो यहाँ पे जो ईमेल आईडी है U G dot documents dot U H F at Gmail dot com, तो इस पर आपको भेजने हैं ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट। तो आज के दिन ये नोटिफिकेशन आई है और आप सभी को पर्टिकुलर ईमेल भी चला गया। तो ये कि सेवन सितंबर से पहले पहले आपको अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट भेजने हैं, जो कि सेकंड यहाँ पर रिजेक्शन लिस्ट आई है, जो थर्ड आएगी या नहीं आएगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे। अगर थर्ड आएगी तो उसके बारे में आपको इंटीमेट कर देंगे। तो फिलहाल सभी कैंडिडेट को यहाँ पे ईमेल भी चला गया, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया, तो मैंने बताया कि एरर क्या है, तो जो कि यहाँ पे कुछ एरर दिया गया और बाकी जो कि बोनीफाइड सर्टिफिकेट के लिए उसके लिए भी यहाँ पे बताया कि ओबीसी सर्टिफिकेट के लिए वो भी देख सकते हैं। तो कौन कौन सी आपको कॉपी लगानी है जिसमें मेनली प्रॉब्लम है, जो कि सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए आपको देनी है परिवार रजिस्टर की नकल और self Attested photo आपको वहाँ पे आधा करना है, जो कि यहाँ पे page on the proforma once again. तो यहाँ पे देखिए जिसने अटैच नहीं किया, some of the candidate have not pasted their self attested photo on the counselling proforma which is otherwise compulsory, they are required to submit page one of the counselling proforma once again. आपको सिर्फ पेज वन ही भरना भेजना है, बाकी नीचे का भरने की आपको जरूरत नहीं है। अगर जिसने अटेस्टेड फोटो नहीं किया गया, अगर किसी ने यहाँ पे जो सिंगल चाइल्ड का फोटो नहीं भेजा तो उसको प्रोफॉर्मा भेजने की फिर से जरूरत नहीं है काउंसलिंग का, उसको जस्ट यहाँ पे अपनी परिवार रजिस्टर की नकल भेजनी है और जो कि रेफरेंस नंबर है उसको साथ में लिख के देनी है, क्योंकि रेफरेंस नंबर आपका सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर आप सिर्फ ये चीज़ भेज रहे हो तो वहीं पे जो कि यहाँ पे रहता है, बाकी the candidate have not fill the column, यहाँ पे इसके लिए भी ऐसा ही रहेगा। तो आपको रेफरेंस नंबर लिखना है अपना, जो कि यहाँ पे एन एक सौ पचहत्तर दिया गया, उन्नीस सौ पच्चीस दिया गया, उन्नीस सौ अठावन दिया गया स्टूडेंट्स को। तो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, जो कि नीचे वाला तो है ही प्रेफरेंस लग रहता है और रेफरेंस नंबर आपका ये है, और जो कि कॉलेज के लिए प्रेफरेंस नीचे, तो ये है रेफरेंस नंबर जो कि यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के आपके बाद ये, इसको लिख के आपको अपने डॉक्यूमेंट भेजने जो भी ईमेल द्वारा कि आपको ये रेफरेंस नंबर दिया ताकि उनको आसानी रहे, ईजिली रहे। तो ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छा लगे लाइक और शेयर करना भूलेगा। ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और नेक्स्ट भी वीडियो इसी के रिगार्डिंग आती रहेगी, तो ऐसी वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की वीडियो इतना ही, धन्यवाद।